साल बाद मेंने विप्रो क्यों छोड़ा तो उसके पीच Benach, कुछ रिजन्स से की विप्रों आ जो प्रोजेक्स था वह बहुत烦्पी क्रिटिकल लेवल पर चल रहात बिमान लिजे किसी बंदे को 10 लाग के salary और उसका 3% increment होता है तो वेल और गुड हो उसके लिए अच्छा है लेकिन किसी की salary बहुत कम है जब मेरी वेपरो में joining थी तब मेरी salary 10k के across थी 2015 में पाथ साल पहली के बाद कर रहा हूँ तब जाके में 3% के increment मिला तो मैंने HR से भी बात की थी कि मुझे increment बहुत कम है according to salary increment होना चाहिए तो after engineering यह course किया था so hope कि मैं better salary expect करता था कि कुछ न कुछ वेपरो एक साल बाद आच्छे salary दे लेकिन वहाँ पे मुझे निगेटिवली feedback मिला और उस reason से मैंने other company join करना सही समझा तो मैंने विपरो छोड़के कोई other company join की तीसरी चीज़ जो भी projects मुझे मिलते थे विपरो के थुरू में 2-3 projects मिला जैसे Vodafone का projects मिला उसके बाद मुझे finance budget finance के projects मिले बहुत सारे projects मिले 2-3 projects मिले तो सारे projects एक guarantee नहीं थी कि आपका वहां पर increment होगा या आपकी salary में growth होगी क्योंकि जो management था project level पर बहुत ही worst case का management था management level पर भी मुझे कोई trust नहीं था उस चीज़ पर कि यह लोग आगे चलके कुछ जो ground level के लोगे उनके लिए कुछ करेंगे क्योंकि increment होती थी guys लेकिन उन लोगों की होती थी जो top level पर उनके salary high तो ground level के लोगों के लिए कुछ आश्य आप वहां पर यह नहीं था 1000 से सीधा हम जाते उतनी salary पर तो उतनी salary मुझे उस company में मिली लगबग मैं बात करूंगा कि 8% पर मुझे आगर 8000 पर मुझे 3% मिल रहा था तो यहां पर मुझे लगबग freshness level पर इतनी salary मिली तो अब यह मैं विप्रो में notice period without complete notice period मैं ने विप्रो छोड़ दिया उसके बाद करना चाहते हो so definitely switch करना बहुत बड़ी बात है मैं एक basic experience करता हो कि कोई भी बड़ी company हो TCS हो विप्रो हो Cognizant हो Central हो Accenture हो अगर आपको growth नहीं दे रही है आपके efforts पर आपको input नहीं दे रही है so उस company को switch करने के लिए कोई बड़ी बात नहीं गए switch कर सकते हो market में आभी भी अगर आप genuine काम करते हो genuine work करते हो so hope बहुत सारी companies जो आपको high salary provide कर सकते है so hope मैं जब विपर में ततब मेरी सोस थी कि यार मुझे 8 से लेके 12,000 तक salary मिलनी चाहिए as a freshers one year बाद तो मैं 12,000 के लिए आप है जगड रहा था यहाँ पर मुझे तीन गूना ज्यादा salary मिली उस salary के उपर तो यह बात है गाई यह बास बात पर आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि हमेशा अगर आपको salary grow नहीं मिल रहे करियर में आपको improvement नहीं मिल तो switch करना एक best बड़ी यह video बनाने के basic motive किसी company को target करना लें लेकिन basic experience शेर कर रहा हो कि MNC company होने के बावजुद भी आगर आपको project सही तरह के से नहीं मिलता है तो आपकी growth वहाँ पर नहीं होगी guys so this video में इतने guys thank you so much